हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका talk with Abdul चैनल पे। और आज की अपडेट है डीआरडीओ की तरफ से। डीआरडीओ की ये update gas turbine research establishment में आई हुई है और सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा। मौका डीआरडीओ में काम करने का है और आप में से बहुत सारे इस इंस्टीट्यूट में, इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करना चाहते हो। अगर इंटरेस्टेड हो तो एंड तक वीडियो को देखना और अप्लाई जरूर से करना। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं वीडियो को और डिटेल में समझते हैं आज की क्या ये अपडेट है। अब सबसे पहले तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, क्या पोस्ट है, क्या एलिजिबिलिटी है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। और साथ में और भी जॉब अपडेट्स देखना चाहते हो, talk with Abdul सर्च करो, पूरी लिस्ट आ जाएगी। जो फिलहाल एक्टिव होगी वो वीडियोस आप उन jobs में अप्लाई भी कर पाओगे, तो चेक करना मत भूलना। और यहाँ पे अगर हम बात करें ना डीआरडीओ की इस अपडेट के बारे में, तो यहाँ पे इन्होंने जो है ये अपडेट हर किसी के लिए ऑलमोस्ट दी हुई है। हम एक एक करके सारे पोस्ट को डिस्कस करते हैं। तो जैसे ही हम ओपन करते हैं तो ये जो है पूरा नोटिफिकेशन एक तरीके से चौबीस फरवरी के करीब आया हुआ है। और यहाँ पे जो है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में इसको अनाउंस किया हुआ है। ग्रेजुएट, डिप्लोमा, बीसीए, बीबीए, यहाँ पे बीएससी, बीए, आईटीआई अगर आपने कंप्लीट किया हुआ है आप सारे एलिजिबल हो। तो सबसे पहले जो है ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनिंग की यहाँ पे जो है पोस्ट है, जिसके अंदर आप में से जिन्होंने इंजीनियरिंग कंप्लीट किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सबका भी एक एक करके डिस्कस करूंगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रख के पूरा वीडियो देखो। सो, यहाँ पे जो है मैकेनिकल, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल में अगर आप अप्लाई कर सकते हो, एरोनॉटिकल एलिजिबल है, electrical, electronics, computer science, computer engineering, metallurgy, metal material science, civil engineering, अगर आपने इन ब्रांचेस से अपना इंजीनियरिंग किया हुआ है आप यहाँ पे एलिजिबल हो। नंबर ऑफ वैकेंसीज काफी अच्छी है, टोटल 75 है। और यहाँ पे एज ऑन 16 मार्च आपकी ये एज होनी चाहिए और मिनिमम क्वालिफिकेशन भी मेंशन किया हुआ है, तो आप सारे यहाँ पे इंजीनियरिंग वाले दिए गए ब्रांच में एलिजिबल हो। अब अगर आप यहाँ पे और भी जॉब अपडेट सर्च कर रहे हो, अप्लाई कर रहे हो या प्रिपरेशन कर रहे हो, अब मान लो कि आपका इंटरेस्ट अगर एसएससी में है, आईबीपीएस में है, आप उसकी तैयारी कर रहे हो, तो यहाँ पे तैयारी के लिए आपको हर किसी की अलग-अलग नहीं करनी पड़ेगी। देखो मैं आपको सिंपल सा बेसिक कॉन्सेप्ट बताता हूँ। हर एग्जाम में होता क्या है कि भाई एप्टीट्यूड, Reasoning कॉमन होता है और वो पूछा जाता है। आपको इसको फोकस करना चाहिए। सिलेबस सेम होता है, थोड़े क्वेश्चंस बदल जाते हैं, लेकिन कॉन्सेप्चुअल लेवल पे ये चीजें सेम रहती है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने जो है Prelims Package को लॉन्च किया है। अब ये जो है हेल्प करता है एप्टीट्यूड एंड Reasoning को यहाँ पे स्ट्रॉन्ग करने में, जो आपको ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्स में काम लगता है। आपका कॉन्सेप्ट एक बार क्लियर हो जाएगा, फिर आप आईबीपीएस दो, एसएससी दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिलेबस हर जगह पे सेम ही होता है। बस पीवाईक्यू को रेफर करके यहाँ पे क्वेश्चंस जो है एक बार चेक करने होते हैं कि लेवल क्या है। सो यहाँ पे जो वेल अकेडमी पे Prelims Package हमने लॉन्च किया है उस पर अभी हम ऑफर रन कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये कुछ टाइम के लिए ऑफर है जिसमें आप एनरोल कर सकते हो। ये यहाँ पे पांच से छह हजार का पूरा कोर्स है जो आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ वन फोर डबल नाइन में। अब इसमें मिलेगा क्या?
Video Lectures आप हम आपको प्रोवाइड करेंगे, साथ में हम Mock Test प्रोवाइड कर रहे हैं, साथ में आपको यहाँ पे जो है ई बुक्स प्रोवाइड करेंगे जो रिवीजन में हेल्प करेगी। एंड ऐप अगर आप इंस्टॉल करते हो और उसमें से एक्सेस करते हो तो वीडियोस को ऑफलाइन भी कर सकते हो। तो भाई इतनी सारी चीजें आपको मिल रही है। और हाँ, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हम दे रहे हैं 2000 से ज्यादा। तो इतनी सारी चीजें मिल रही है सिर्फ और सिर्फ 1499 में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक करना मत भूलना और जल्दी से एनरोल कर लो बिकॉज लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है। सो अब कंटिन्यू करते हैं। मैंने इंजीनियरिंग का डिस्कस कर लिया, अब नॉन इंजीनियरिंग। अगर आपने बीकॉम किया हुआ है, बीएससी किया हुआ है दिए गए ब्रांचेस से, बीए किया हुआ है, बीसीए किया है, बीबीए किया हुआ है, तो आप लोगों के लिए भी वैकेंसी है। टोटल 30 वैकेंसी है, आप सारे यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। एज वेल एज डिप्लोमा में भी वैकेंसी है, मैकेनिकल प्रोडक्शन हो गया, फिर electrical, electronics, computer science, total vacancies कम है लेकिन 20 वैकेंसीज यहाँ पे डिप्लोमा के लिए भी अनाउंस की है। आईटीआई के लिए भी वैकेंसी है जिसके अंदर यहाँ पे 25 पोजीशंस है, आप यहाँ पे सारे एलिजिबल रहोगे। तो यहाँ पे डीआरडीओ की तरफ से eligibility criteria में मेरे ख्याल से कोई इश्यू नहीं है। नेक्स्ट आता है सिलेक्शन पार्ट पे। यहाँ पे जो है सिलेक्शन के लिए कोई एग्जाम या ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप है तो भाई आपको जो है यहाँ पे एकेडमिक के बेसिस पे सिलेक्ट कर लिया जाएगा। बस आपके एकेडमिक्स अच्छे होने चाहिए। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि सिलेक्शन जो है एकेडमिक, मेरिट, फिर रिटन टेस्ट, इंटरव्यू इसके अराउंड हो सकता है, लेकिन सबके बीच में स्लैश है, जिसका मतलब ये होता है कि एकेडमिक के हिसाब से भी ले सकते हैं। एक और चीज देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स। तो भाई इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे दी हुई है, आप अगर जो है अप्लाई कर रहे हो तो लास्ट डेट जो है सिक्सटीन मार्च है। यहाँ पे जो है फर्स्ट शॉर्टलिस्टेड लिस्ट जो होगी वो सिक्स अप्रैल को होगी। फिर यहाँ पे जो है Candidates को ज्वाइन करना होगा तेरह अप्रैल से, और यहाँ पे जो है एक्सेप्ट करना होगा एंड देन इंटरेक्शन होगा 20 अप्रैल तक। एंड मोस्ट प्रोबेबली आपकी जो है ज्वाइनिंग जो है वो 8 मई से स्टार्ट होगी, 28 तक फाइनली जो लिस्ट है वो डिस्प्ले हो जाएगी। फाइनल सिलेक्शन 8 मई तक आ जाएगा। थोड़ा सा लंबा प्रोसेस लग रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है अगर आप अभी जॉब नहीं कर रहे हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद अप्लाई कैसे करना है वो देख लेते हैं। देखो आपको जाना है M H R D nets dot G O V dot in, वहां पे जाकर रजिस्ट्रेशन करना है, अपनी प्रोफाइल बनानी है और आपका एक यूनिक कोड जनरेट होगा जैसे ही प्रोफाइल अप्रूव होगी, वो कोड को ध्यान में रखना है। एंड देन आपको जाना है R S C dot G O V dot in, जो कि है यहाँ पे डीआरडीओ की ऑफिशियल वेबसाइट, वहां जाके आपको फॉर्म फिलअप करना है, डिटेल्स फिलअप करनी है और कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ध्यान में रखने होंगे, आपके पास होने चाहिए। तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन के टाइम पे काम लगेंगे, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास रखना। बाकी अप्लाई कर लेना, एम एच आर डी नेट्स का जो आपका जो कोड होगा वो डाल देना, आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। कोई भी फीस नहीं है, आपका सिलेक्शन भी आसानी से हो जाएगा। सैलरी इतनी अच्छी नहीं मिलेगी लेकिन डिसेंट है, डिसेंट भी नहीं बोल सकते हैं एक्चुअली, पॉकेट मनी जैसा निकल जाएगा। जिस शहर में रहते हो उस शहर में अगर वैकेंसी है वहीं पे अप्लाई करना। जो कि ये जो वैकेंसी है ना वो यहाँ पे बेंगलुरु में है। अगर आप बेंगलोर से बिलोंग करते हो ना तभी अप्लाई कीजिए, बाहर से अप्लाई मत करना, खामखा आपका टाइम वेस्ट होगा, आप वहां पे खर्चा भी नहीं उठा पाओगे खुद का, क्योंकि स्टाइपेंड कम है। डीआरडीओ है, ब्रांड नेम है, इसका एक्सपीरियंस आपको काम लग सकता है। काफी लोगों ने, काफी लोगों ने जो है इस नेम की वजह से काफी आगे jobs भी हासिल की हुई है, तो आप भी यहाँ पे डीआरडीओ के नेम से आगे jobs हासिल कर सकते हो। सो यहाँ पे ब्रांड नेम है, काम को मत देखना, आपके यहाँ पे सर्टिफिकेट सीवी में नेम जुड़ जाएगा जो आपको आगे बहुत हेल्प करेगा। So that's it for today. Description में लिंक है Prelims Package की, एज वेल एज डीआरडीओ की भी लिंक अवेलेबल है। एमएचआरडी नेट्स पोर्टल के लिए भी आपको जो है हेल्प चाहिए, सिंपली सर्च करो MHRD nets talk with Abdul, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये सारी चीजें आप कर लेना अगर आप अप्लाई करना चाहते हो। बाकी और अपडेट्स चाहिए सब्सक्राइब कर लो। That's it for today, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।